नमस्कार, गायत्री ज्योतिष केंद्र में आप सभी लोगों का स्वागत है। आप लोगों के लिए हमेशा ही ज्योतिष शास्त्र की महत्वपूर्ण जानकारी समय समय पर हम प्रसारित करते रहते हैं। ज्योतिष शास्त्र की हर विधा से संबंधित जानकारी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। जन्म कुंडली विश्लेषण, जन्म कुंडली से संबंधित उपाय, नवग्रहों के विशेष उपाय और उनसे संबंधित विशेष प्रकार की जानकारी भी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। साथ ही साथ सामुद्रिक शास्त्र आदि की जो महत्वपूर्ण जानकारी, जो कि फलित जानकारी अक्सर हमारे देखने में आती है, जिनको कि हम अपने आप में महसूस करते हैं कि वाकई ऐसे निशान आदि है तो ऐसा फल हमारे साथ घटित हो रहा है, ऐसी जानकारी भी हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। आज हम आप लोगों को बताएँगे कि वो कौन से लोग होते हैं जिनका भाग्य उदय, जो असली भाग्य उदय होता है वो विवाह के उपरांत होता है। शरीर में वो कौन सी जगह है जहाँ पर कोई निशान माना जाता है कि ऐसे जातक का विवाह के उपरांत ही पूर्ण भाग्योदय होगा। और जन्म कुंडली की स्थिति अक्सर ज्योतिषी आप लोग सुनते होंगे, बहुत से लोगों से कह देते हैं कि इसका असली भाग्योदय या भाग्य उदय विवाह के उपरांत ही होगा। वो कौन सी स्थिति होती है आज हम आप लोगों को बताएँगे। साथ ही निशान के बारे में भी आप लोगों को बताएँगे कि किस जगह पे निशान होने से ऐसा माना जाता है। जन्म कुंडली की स्थिति अक्सर ऐसा माना जाता है विवाह के उपरांत, यानी कि सप्तम भाव, सातवां भाव, इस भाव में यदि ग्रह उच्च का है, कोई भी यहाँ पर को राशि हो, वहां पर को ग्रह उच्च का हो, या इस भाव का स्वामी कारक स्थिति में त्रिक लग्न में, पंचम में या भाग्य में नवम स्थान पर बैठ जाए, तो माना जाता है कि ऐसे जातक का असली में जो भाग्य उदय है वह विवाह के उपरांत ही होगा। और देखा जाता है कि ऐसी स्थिति जिन लोगों की जन्म कुंडली में आती है, या तो वो बहुत अच्छे पदों पर रहते हैं या विदेश आदि में वास करते हैं, अपने देश से दूर, घर से दूर। तीसरा, एक बहुत अच्छे व्यापारी, जो कि देखा जाता है सबसे अधिक ऐसे जातक व्यापारी ज्यादा होते हैं, व्यापार जगत से वह जुड़े हुए होते हैं। इसके अतिरिक्त एक स्थिति और भी होती है भाग्य उदय होने की। मंगल को विवाह का कारक ग्रह माना गया है। सप्तम भाव, अष्टम भाव में हम देखते हैं मांगलिक दोष मंगल उत्पन्न करते हैं। तो यदि लग्न में मंगल का, सप्तम में नहीं अष्टम में नहीं, मंगल को कारक माना जाता है। लग्न में भी कारक माना गया है मंगल को, क्योंकि हम देखते हैं एक, चार, सात, आठ, बारह, इन भावों में मंगल हो तो मांगलिक दोष को उत्पन्न करते हैं। मंगल को भी विवाह का कारक माना गया, विवाह के बाद भाग्योदय। वह किन स्थितियों में ऐसा बनाते हैं कि विवाह के बाद जातक का भाग्योदय होता है। यदि सप्तम इसकी स्थिति कमजोर हो तो वो स्थिति भी महत्वपूर्ण हो जाती है।
यदि लग्नेश होकर मंगल, भले मेष राशि का स्वामी हो या वृश्चिक राशि के स्वामी हो, मे लग्नेश होकर मंगल मजबूत स्थिति में हो और यहाँ पर कोई यदि लग्न में कोई ग्रह हो तो वह मंगल से कम बली हो, ऐसा भी देखा कहा गया है, किंतु लग्नेश वाली स्थिति भी मजबूत है। दूसरा, स्वयं यदि मंगल लग्न में स्थित हो जाए, पहला लग्नेश होकर मंगल मजबूत स्थिति में आ जाए, पंचम में, भाग्य में, या कहीं उच्च का हो जाए, मित्र ग्रही हो जाए, बली हो जाए। दूसरा, यदि लग्न में मंगल बैठ जाए, कोई भी राशि पड़ी हो, कोई भी लग्न हो, कोई नहीं, लग्नेश से बली होना चाहिए, कोई भी लग्नेश हो लेकिन उसकी स्थिति से यदि मंगल बली है तो ऐसी स्थिति भी विवाह के बाद जातक का भाग्य उदय करती है, व्यक्ति एक सफल व्यापारी आदि देखा गया है। तीसरी स्थिति भी मानी गई है, यदि मंगल की दृष्टि लग्न पे बनी हो, मंगल की अपने स्थान से पहली, चौथी, सातवीं, आठवीं, एक, चार, सात, आठ, इन स्थानों पर मंग स्वयं पहले स्थान पर तो हुआ ही हुआ मंगल, अपने स्थान से चौथे, सातवें, आठवें पर भी पूर्ण दृष्टि मंगल ग्रह रखते हैं। हर ग्रह का अपना वो रहता है, जैसे गुरु का है अपने स्थान से पांचवी, नौवीं और सातवीं, सातवीं तो सभी ग्रहों की पूर्ण दृष्टि होती है। इसी तरीके से शनि ग्रह की सातवीं तो पूर्ण दृष्टि होती है, अपने स्थान से तीसरे व दसवें स्थान को भी वह पूर्ण दृष्टि से देखते हैं। तो मंगल कहीं से भी लग्न को पूर्ण दृष्टि से देख रहे हो और उनकी दृष्टि लग्नेश या लग्न में स्थित ग्रह से बली हो, उनकी वो कमजोर हो जाए मंगल की दृष्टि से, तो भी ऐसी स्थिति में विवाह के उपरांत भाग्योदय देखा गया है। अब इन स्थितियों में यह भी है कि जब लग्नेश यहां पर को बली होगा इस स्थान पर, तो अपने स्थान से चौथा, सातवां, आठवां, यहां पर कोई और पूर्ण स्थिति पूर्ण दृष्टि से देखेगा तो चौथे भाव को सुख भाव माना गया है। सुख, सुख आदमी को तभी मिलता है जब वह पूर्ण रूप से सब कुछ उस व्यक्ति के पास हो। जॉब होगी या व्यापार होगा, बहुत अच्छा चल रहा होगा तभी वह सुखी होगा, अन्यथा खाली जीवन चल रहा होगा। यदि चौथी स्थिति, सातवीं और आठवीं, इनको पूर्ण दृष्टि के, सातवां विवाह का, आठवां गुप्त, तो विवाह जब जातक का होगा तो उसके उपरांत सुख में अपने आप ही वृद्धि होगी। सप्तम भाव व्यापार, अच्छा व्यापारी देखा गया है जातक को। और आठवां गुप्त भाव, और भी स्रोत खुलेंगे और जो व्यक्ति घर से दूर है, जो कि परदेश में है या कहीं दूर है, अक्सर ऐसे लोग समुद्र के नज़दीक देखे जाते हैं क्योंकि गुप्त भाव कहा गया है, तो वहाँ पर व्यक्ति का भाग्य उदय अवश्य ही किसी न किसी प्रकार से होगा। तो तब माना गया है कि मंगल की किसी न किसी प्रकार से यदि लग्न को मंगल मजबूत करता है तो विवाह के उपरांत चौथा सुख में वृद्धि। सुखी व्यक्ति तभी बनता है जब उसको अच्छा जॉब, व्यापार, सब कुछ, सुख समृद्धि सब कुछ हो, तब वो पूर्ण तरीके से सुखी माना जाता है। अब व्यक्ति को जॉब है, नौकरी कहने के लिए है या व्यापार कहने के लिए, उसकी पूर्ति ही नहीं हो पा रही है तो वह सुखी नहीं आया। जब तक उसकी, उसका रोजगार उसकी पूर्ण पूर्ति करता है तभी जाके वह सुखी माना जाता है, तभी जाके वह आगे को इन फ्यूचर पूर्ण तरीके से अपने आप को सुरक्षित महसूस कर सकता है। तो ये तो हम अपने तर्कों से भी कह रहे हैं कि सुरक्षित महसूस कर सकता है, लेकिन तो यह दृष्टि यह बताती है। अब बात करते हैं कि वो कौन से स्थान पर यदि मंगल हो तो कहा जाता है कि व्यक्ति का विवाह के उपरांत भाग्योदय होएगा। जब व्यक्ति के शरीर के माथे पे यदि कोई निशान चोट का आदि, या तो जन्मजात हो, जन्म से हो, या उसके उपरांत 10 वर्ष की आयु, 11 वर्ष की आयु तक व्यक्ति के माथे में लग गया हो, तो ऐसी स्थिति, या आगे को भी वैसे तो माना जाता है 17 साल, 13 साल, 17 साल, ऐसी अवस्थाओं तक भी मंगल का प्रभाव रहता है। जैसे मांगलिक दोष अधिक से अधिक 28 वर्ष की उम्र, अवस्था या 30 वर्ष की अवस्था के बाद एक प्रकार से ज्योतिषी इसको बहुत कम निष्प्रभावी मान लेते हैं। ठीक उसी तरीके से 11 वर्ष, 10 11 वर्ष की अवस्था के बाद 13 वर्ष, 17 वर्ष की अवस्था तक भी यदि व्यक्ति के माथे में जन्मजात के अलावा चोट का निशान लग रहा है तो वह कहीं ना कहीं ऐसा दर्शाता है हमारे सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार कि ऐसे व्यक्ति का विवाह के उपरांत भाग्य उदय होता है। किंतु व्यक्ति काफी आक्रामक किस्म का होता है और जिद्दी किस्म का होता है और कहीं ना कहीं एक सफल व्यापारी व मजबूत स्थिति पैसे की ऐसे व्यक्ति की रहती है। तो यह दोनों चीज़ें हम आप लोगों के लिए लेके आए। यह भी हम आप लोगों को समझाने का प्रयास किया, क्योंकि ये तो बड़ा जटिल होता है इस तरीके के जो ये चीज़ें बताई गई हैं ज्योतिष शास्त्र में होने के लिए। तो अक्सर हम लोग जो देखते हैं सीधे सीधे सप्तमेश की स्थिति देखते हैं। यदि सप्तमेश मजबूत स्थिति में है, यहाँ पर को या वहाँ पर को उच्च का कोई ग्रह बैठा हुआ हो, तो हम अक्सर ये कहते हैं कि विवाह के उपरांत भाग्योदय होगा, विवाह पक्ष मजबूत होएगा, या एक व्यक्ति सफल व्यापारी होगा और विवाह के उपरांत उसका व्यापार भी चल पड़ेगा। तो ये कई चीज़ें हैं, किंतु इसके अतिरिक्त और भी कई प्रकार के सूत्र माने गए, जैसे मंगल को विवाह का कारक माना गया है, दाम्पत्य सुख का कारक माना, तो सप्तम से ही देखा जाए। इसके अलावा शुक्र की भी स्थितियां होती है कि किस तरीके से व्यक्ति को मतलब कि विवाह के उपरांत व्यक्ति का भाग्य उदय हो सकता है। व्यक्ति तब तक खाली अपना एक गुजारा बसर कर रहा होता है और किस स्थान पर उसके निशान आदि हों तो ये भी बताया गया है कि निशान होने से व्यक्ति को बिल्कुल यह कर कह सकता है कि वह मैं एक अच्छा व्यापारी आदि बनूँगा या विवाह के उपरांत भाग्य उदय हो सकता है। किंतु क्लियर नहीं होना चाहिए कि भाई हमारा यहाँ पे निशान है तो बस हमारा ऐसा ही होगा। कर्म तो करते रहना है, हो सकता है ना भी हो। कभी-कभी ऐसा होता है कि जन्म कुंडली की स्थिति खराब हो या वैसी स्थिति ना हो। ये तो हम दोनों का तालमेल आदि भी आप लोगों को बता रहे हैं कि यदि माथे में निशान होगा तो मंगल की स्थिति अवश्य ही ऐसी कहीं ना कहीं बिल्कुल ही होगी, इसमें किसी भी प्रकार की दो राय नहीं। ऐसी कई चीज़ें ऐसी बताई हैं कि जो बिल्कुल पुष्टि करती है कि ये चीज़ें हो तो ऐसा होता है। तो फिर भी हम आप लोगों से कहते हैं कि कर्म तो भाई देखो, कर्म तो छोड़ने से भाई हमारे पास नौकरी है, सब कुछ मिला हुआ है और इंटरव्यू के लिए बुलाया तो भाई देखो हम ये कहेंगे कि भाई अपने आप हो जाएगा, अपने आप कुछ नहीं होता, हाथ पांव तो मारने ही पड़ते हैं, उस स्थान पर जाना पड़ेगा। खीर की थाली लगी है, हम कहेंगे कि भाई हमारा भाग्य बहुत अच्छा है, अपने आप ही मुंह में चले जाएगा, या भगवान आके या कोई आके हमें खिलाएगा, हमारे पेट में जाना होगा। तो कर्म तो अपने हाथ पाँव चलाने ही पड़ते। तो यह जानकारी काफ़ी अच्छी थी और काफ़ी लाभदायी जानकारी है, कहीं ना कहीं आप लोग के काम भी आ सकती है। आप स्वयं पे अगर यदि इसको देखें तो बहुत ही अपने परिवार के भीतर या मित्र आदि के भीतर कहीं पर भी आप देख सकते हैं, निशान आदि से यह चीज़ें बता आप लगा सकते हैं। तो और भी विस्तार पूर्वक मंगल ग्रह के बारे में जो है जानकारी यूट्यूब पे हमारी काफ़ी है। आप इसके अतिरिक्त यह भी पता लगता लगा सकते हैं कि ऐसी स्थिति में मंगल होगा तो मंगल ग्रह का कैसा प्रभाव रहेगा, मंगल ग्रह जब बली स्थिति में होते हैं तो क्या-क्या वह फल देते हैं। तो यदि जानकारी पसंद आई तो जरूर इसे आगे बढ़ाकर आप शेयर कर सकते हैं। नए लोगों से आग्रह रहता है कि गायत्री ज्योतिष केंद्र के साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। बहुत अच्छी जानकारी आप लोगों को देखने को सुनने को मिलेगी। तो मिलेंगे ऐसी किसी बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।